निवस्कार स्वराद सेहत में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे ओरल सर्जवरी के बारी में और मैं हूँ आपके साथ वर्ष क्यों गौड़ी ओरल का मतलब है मू, दात, जब्रा और मसूरे जिसमें छोटे बड़े जब्रे हद्डियों की बच्छा से चहरे का बिगर्णा या फ्रक्षर होने पर जब्रे को जोड़ने और सुधाने चासे सर्जवरी होती है इसके अलावा अकलदार खराब दात को हटाने और त्यूमर को बाहर निकालने की सर्जवरी भी ओरल सर्जवरी करते हैं ओरल सर्जवर, दात को इंफ्लांच करना होग जो पटे हैं होने के इलाज में भी बेहर मददगार साबित होते हैं इसके साथ ही होटों और जीव, गालों के अंदर की सताह पर या मसूरों में किसी भी प्रकार की को के कैंसर का भी इलाज करते हैं यह त्वीट्मेंट और एस्टाशिक दोनों पहलों को ध्यान में रख कर किया जाता है तो इन्हीं सब सर्ज़री को समझने के लिए शुरू करते हैं अपना खास कारी करम स्वराग सेहथ और इसी बेहत ही खास मुद्धे पर चुर्चा करने के लिए मौजूद है भावा चेंटल कॉलेज में ओरल स्वर्चुरी जपार्टमेंट की हैं डॉक्टर अनीश्वा मारिया जी अनीश्वा जी बहुत स्वाकत है आपका हमारे खास कारी करम स्वराग सेहथ में हम अपनी द और डॉक्र अनीश्वा से आप अपने तमाम सवालों के जवाब ले सकते हैं अनीश्वा जी ओरल सर्जिरी आखे क्या होती है यह बहुत ही अच्छा सवाल है दो आपने इतना अच्छा इंट्रोड़क्शन दिया लेकिन मैं आपको बता दू आम जंता को बहुत कुछ ह century पूब एगिरीरी मिलती है जसमें 9 specialities होती है उन 9 specialities में से 1 है और औरल सर्जरी और और रोल सरजरी हीאज एक ऐसी speciality है जसमें हम लोग inpatient का treatment करता है जानी की patient को फास्पितल में अदमेट करके उसके operations होते हैं operation theater में just like general surgeons and orthopedic surgeons and बाकी सारे जो medical specialists है उनके जैसे ही हमारी भी speciality है so हम एक ही you might say specialist हैं dentistry के जो की hospitalization patient के काम करते हैं तो डॉक्र अलेशा जिस तरह मैंने पुछा कि oral surgery क्या है और क्या oral surgery में पेस के bones के fracture का भी एलाज किया जाता हो और किया जाता है तो ये कितिना इसमें वक्त लगता है oral surgeons जो सारा surgical head face neck area जो है इसका सारी surgery oral surgeons ही करते हैं और fracture भी जब जब्रे के होते हैं accidents में वो भी हम ही treat करते हैं वैसे तो competition है बाकी जो भी करते होंगे लेकिन my take is that जब oral surgeon करते हैं तो हम लोग क्योंकि base हमारा dentistry है तो हम लोग दानों का जादा ध्यान रखते हैं हड़ी जोडने के समें जब हड़ी जोड़ी जाती है सिर उसका border नहीं मिलाया जाते हैं तो हम ये देखते हैं जब दान थोड़े से भी जाएं जगपे से तो इस वेरी इंपॉर्टन की oral surgeon ही fractures of the jaws जो होते हैं उसको treat कर वाएं क्योंकि हम दातों का भी उसमें ख्याल रखते वए काम करते हैं एक और खासित oral surgeon की है क्योंकि हम oral cavity के expert हैं तो हम लोग जो incisions मारते हैं वो फ्रैक्चर की तरफ पहुचने के लिए जो you might say जो cut करते हैं हड़ी की तरफ पहुचने के लिए प्लेट डालने के लिए वो incisions intra-orally दिये जाते हैं in the sense की oral cavity के अंदर से सारे incisions दिये जाते हैं बेस्ट फाइदा यह होता है कि फ्रेस पे कोई स्कार नहीं आता जब हम फ्रैक्चर ट्रीट करते हैं हम दो बेरार extra-oral incisions तो हैं लेकिन हम लोग वहां सान्य आ जाते हुए अंदर से काम करते हैं जिसकी वज़र से patient के मूह में कोई जाते हैं यह सबसे बड़ी खासियत oral surgeon की fracture treatment की है और दूसरी बात याद दिला दू कि यह fracture होते किसको है fracture होते हैं young patients को usually 20 to 40 years age group वालों को क्यूंकि जादा तर road traffic accidents में ही यह तो इस मामले में naturally young patient को अपने face पे scars चाहिए भी नहीं होंगे so I think we are the best people to treat fracture कितना difficult होता है क्यूंकि आपको इस बात का भी खयाल रखना है कि इस कार ना आए और इस बात का भी खयाल रखना है कि जो surgery हो रही है वो एक्दम perfect हो तो कितना वतलब इस बात आप लोग को कितना attention देना पड़ता हो कितना time checking रहता है नहीं को time ज्यादा नहीं लगता है जितना time एक surgery को लगेगा उतना ही लगता है there is no problem about that it's just that यह जो एक skill होती है यह हम में खास है जिसके वज़े से patient कोई benefit होता है cosmetic benefit यह भी होता है कि हम surgery सारी मुझ के अंदर से करते हैं जिससे कि भार कोई निशान नहीं मिलता है that is the best part वाकि में क्योंकि आजकर जितने भी यूवा है वो concern भी इसलिए है क्योंकि उनके face पे किसी दिरह का कोई scar ना आए एक छोटा सा बोल आ जाने पर तो मतलब वो इतने जादा conscious of हो जाते हैं कि laser treatment cleaner स्टार्ट कर देते हैं तो वाकि में आप लोगों का जो job है वो बहुत ही जादा difficult है Dr. Anisha क्या oral surgeon जो जैसे कि आप खुद एक oral surgeon है तो मुझ के cancer की surgery में भी क्या आप लोगों की help ली जाती है क्या आप लोगों की करते हैं मुग की surgery यह भी एक बहुत अच्छा सवाल आपने किया है क्यूंकि oral surgery वाले 80 सालों से बहुत मेरे जो teachers होंगे उस दमाने में तो नहीं cancer को treat करते थे लेकिन अब advances हर कोर्स में हो गई है तो oral surgery course में भी onco surgery add होगी है इसके लिए हम लोग 3 years MDS करने के बाद one year two years more fellowship करते हैं oncology में और उससे जो उस तरफ जुग जाता है जुसको cancer की तरफ interest हो वो additional यह दो साल और लगाता है अपनी training में और उसके बाद वो बिलकुल cancer मेरे बहुत सारे colleagues हैं जो आज fantastic cancer surgeons है oral cavity के oncology surgeons जो जेनली होते हैं वो भी अपना specialization ढूंते हैं कुछ लोग lung cancer में जागा जोड़ जोड़ गया आपको रोकता चाओंगी दादो अबाले हैं अहमद्दगर महराश्वर से हमारे साथ इसवक्त phone line पर जोड़ गया है अबाले साहब बहुत स्वागत है और इसके कोई side effects होते है या नहीं इसके बारे में बताइए मैडम ठीक कहां पर oral surgery उनका सवाल यह था है कि बॉड़ी के किस-किस पार्ट पर oral surgery की जाती है और इसके क्या side effects है किस पार्ट में मैं सब्जी जाती है मतलब उनका सवाल यह करना चाहरे थे कि मुह के किस-किस पार्ट में जो oral surgery मतलब cancer surgery मुह के कौन से हिसे में okay oral surgeon जो है वो पूरा आपका यह जो maxilla है अब उपर का jabra है और नीचे का jabra के area में और नेक में तो जाना ही पड़ता है cancer surgery ऐसी है कि इसके जो lymph nodes होते है single person का काम नहीं होता है इसे हमेशा एक team होती है team में plastic surgeon भी होते है और हम लोग resection कर और oral surgeon भी reconstruction पार्ट कर लेते हैं मतलब आपने इतना हिस्सा काट दिया है cancer वाला तो बहुत बड़ा हिस्सा होता है क्योंकि यह प्रिंसिपल है कि जितना tumor दिखे उसे 2 cm आगे जाके आपको कट मारने पड़े to make it safe कि सही में सारा tumor भार आया है कि नहीं तो 2 cm आगे जाके आप इतना सारा जब area काटोगे तो naturally बहुत बड़ा defect ले जाता है face पे so naturally surgeons जो है इतने हिस्से पे पुरा neck तप dissection करते हैं plus उसकी reconstruction भी की जाती है कई बार हम लोग यहां से tissue लेके चाती पे से tissue लेके या leg पे से tissue लेके उसको यहां grafting करके उसको बनाते हैं तो उतनी तक की training होती है हम लोग वो भी कर सकते हैं लेकिन क्यूंकि एक आदमी को फिर इतना 7-8 घंटे की surgery करना कभी कभी difficult होता है single-handedly तो करना पड़े तो करते हैं लेकिन team रहे तो ज़्यादा मतलब तीम गंटे के बाद दूसरा team take over करें तो वो ज़्यादा अच्छा रहता है तो कई बार surgeons जो हैं वो सिर्स resection करते हैं तो plastic surgeon आके अपना reconstruction करता है तो अगर इसने 2-5 गंटे काम किया है तो उसने भी 2-5 गंटे उसको बनाने में काम करना पड़ता है So usually cancer is a team work आपने भी ग्राफ्चिंग कर सिख्व किया है तो ग्राफ्चिंग में किस तरह की दिक्कतों का साबना करना पड़ता है यह common वैसी ही surgery हर surgery में गाफ्चिंग का इस्तेमाल होता है या फिर especially अगर हम बात करें तो cosmetic surgery या फिर oral surgery इसमें ही इस्तेमाल होती गाफ्चिंग Surgeons, बहुत सारी surgery करते है यह तो एक हिस्सा हुआ उसके इलावा हम लोग जो है आपको पता होगा यह TM joint है आपको रोखना चाहूंगी और हमारे साथ कॉलर राची से जोड़ गया फूल सिंग है फूल सिंग जी बहुत स्वागत है सवाल कीजे अपना संपर्ख नहीं हो पाया है अलीशा जी अपनी बात को इसीजे हमारा एक joint है यह TM joint इस joint की problems भी करते हैं इस joint में आपने बहुत सारी पप्लिक को यह जानकारी भी नहीं होगी कि कई बार आपको अपनी आवादे सुनाई देंगे इसमें क्लिक क्लिक होना शुरू हो जाता है दर्द हो या ना हो इंटर्द बहुत लेग स्टेज में आता है पहले तो शायद सिर्फ अवादे सुनाई देंगे इसमें यह एक सिगनल है कि कुछ गड़बड हो रही है जॉइंट में अगर हम उस पे सतर करें तो हम इमीडिट जाके कंसल्ट करें तो आपका हल जल्दी निकाला जा सकता है पेन और डिस्ट्रक्शन स्टेज में आओगे तो आप देखोगे कि जॉइंट कभी-कभी इतना इंफ्लेम हो जाता है कि उसकी ट्रीटमेंट करने में भी समय जादा लगता है तो जॉइंट की सारी ट्रीटमेंट हम ही करते हैं उसके इलावा हम लोग आपने देखा होगा कुछ बच्चे कुछ बच्चे जो हैं क्लेस्ट लिप और पैलेट के साथ पैदा होते हैं यानि कि उसके होद कटे वे ही पैदाइशी पैदा होते हैं या तालू में छेव कामत साहब जो गए गोवा से कॉलर है बहुत वागत है सवाल कीजिए अपना मैं मेरे ओमरे 74 यर पेड़ है अलो जी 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 आवाज आरिये कामत साहब सवाल कीजिए मेरे तीन दाफ निकल गया है वो रिप्लेस कर सकता है क्या और उस से सवाल पर से दोहरा है अपना कामत साहब मेरे यरे 74 यर है मेरे तीन दाफ निकल गया है तीन दाफ निकल गया है मैं अभी ओर्म सुझनी कीजिए वो रिप्लेस कर सकता है यह क्या वही मैं बताने वाली थी कि ओरल सुझन डेंटल इंप्लांट भी करते है तो अगर आपके दांट गिर चुके है पड़ी यह अपने आप ही fixed dentures जैसा हो जाता है तो डेंटल इंप्लांट भी हम लोग डालते हैं वो भी एक पार्ट हमारा है और आपका जवाब हो गया गेताब साथ तो आपके सवाल का जवाब मिल गया है आप एक बहतर oral surgeon को कंसल की जो आपकी समस्या है उसका निराकरण हो जाएगा बहुत शुक्रिया है वे कॉल करने के लिए तो आपका अनिशा क्या oral surgery में चाहरे की सुंदर्ता के लिए जो कॉस्माटिक पोफीजर का इस्तिमाल होता है आखिर वो क्या होता है कैसे उसको यूस किया जाता है यह बहुत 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 पेशल्स बात निरुम्ट में बहुत निरुपट निरुम्रेयर काम करतें तो नाचुरली हमने उसकी सुंदर्ता के बारे में भी विए सोचना के लिए हमारे सारे इंसीजिण जो यह ध्यान रखते हुए होते हैं कि यह कोई वे लेखने इक प्रफटीनोंट को से कुछोगों के बहुती आगे रागे उतक होता है। और ज्फोलोगों के यह वहला इनध लया ज़से उत मैंनली लेखने सिर्फीज़ के एक बहुत भूंत्र मता रिपया कर दूजिक है। वैसे ही गे उपर या नीचे के जो बहुत आगे या पीछे हो था हम उसकी और्टोनेटिक सर्जरी करके उसको भी आगे पीछे करके क्यूंगी सुंदर्का की हिसाब से दुनिया में ये माना जाता है कि आपकी प्रोफाइल स्ट्रेट होना जाएएएएएएएएएएएएए प्रोफाइल नीचे किसी को ऐसी वाली बीच में चप्ति और चिन जादा प्रॉमिनेट हो ये भी नहीं अच्छा लगता है तो देफो ये जो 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 हैं इनको हम जहां मरजी शिप्ट करना चाहें विप सर्जरी वह भी इंट्राओर लेक मीचे लिगो उपर से नहीं जाती हमारे पास आते हैं कि इसको फोड़ा चोटा करो तो बिल्कुल हम सर्जिक लिए इसको त्रिम करते हैं ये तो हो गया सर्जिकल अक्षिज हम लोग बोटॉक्स का भी यूसेज बहुत जादा करते हैं बिकॉज वियार दूसरी बीमारियां उसे जैसे नियूरालिया होते हैं आपने सुना होगा सल्मान कां को ट्राइजनल नुराल्जिया है तो जैसे ये नर्व के जो डिसॉडर्स होते हैं उसके लिए बोटॉक्स वैसे भी हम लोग मेडिसिनली यूस कर रहे हैं तो उसको एडिशनली जुरिया मिटाने के लिए यूस करना है कोई बड़ी बात नह है उसके इलावा है ट्रांस्प्लांट करना शुरू हो गया है अभी हमारे कोर्स में हैर रिजेनरेशन थेरपी मतलब आप पी आर पी लेके उसको फेस पे लगाएं उसको हैर पे डालें तो आपका हैर जो है और ठिक हो जाता है तो ये सब चीजें कोस्मेंटिक ही होई एक अए अगरा से एंग फ्यूचर में आपको बताओ और शुर्चरी में फेसलिफ्ट भी आने वाला है अभी तक तो प्लास्टिक सुर्चरी इंग ये कोई बड़ बड़ जहां दो यहां की सुर्चरी कर लेते इनने बड़ बड़ चीजे कर लेते तो तो फेसलिफ्लिप अभी हम जिस अब जिक्र कर लेकि किस तरह से कॉस्माटिक सर्चरी होते हैं क्या कुछ चीजे आने वाले वक्त मां आजांग हो जाएंगी कुछ लोग होते हैं जिनका जो आपने बताया कि अपने पेस की पीच्वर से वह बहुत जादा बतलब खुश नहीं रहते हैं तो ड कुछ लोगों को nol swab deep कराते कि किसी कि ना को होती है, पतली होती है तो गया आने वाले वाक में हम यह रहते हैं कि यह बेखी हो狃 मोरे शर्चन करेंगे कि यह अरा कुरु अर्च करेंगे। बोल्ग तो फिर नॉनस प्रीजिजर जो बोलते हैं कि आप छोटे मोटे इंजेक्शिन देके जैसे फिलर्स जो होते हैं वोट्व बोटॉप्स लेक्शियर हो जाता है। वो वाला काम तो पीपल जादा असानी से मांगते हैं अच्छी राधर देन गोई फुल फ्लेट सरजरी तो इनकी जो कॉस्ट भी है वो भी बहुत जादा होती होगी अगर फिलर्स अगर जो इस्तिमाल करें जिनके गाल पतले हो गए है उनके लिए अगर फिलर्स के तौर पर इंजक्शन आप दे रहे तो इनका प्राइस भी होता होगा फिर मैं आपको बता जो जिसको अपनी शकल अच्छी नहीं लगती है उसको चाहिए कि वो इंप्रूव करें और मैं आपको बता हूँ जो होता है साइकोलोजिकल एक सुन्दर होने का उससे जितनी बुस्टिं लती है साइकोलोजिकल परसन को परसनलिटी पूरी निखार आजात मैं बहुत ज्यादा अंतर नहीं आएगा क्योंकि सुर्जरी में हमारी स्किल के उपर और हॉस्पिटलाजेशन पर जाता है लेकिन चेयर पर मैटीरियल पर जाता है जैसे फिलर थोड़ा सा थोड़ा सा हल्का मेंगा होता है लेकिन इत फाइप मिन जोग तो ये फर्क पर ज जब आपको जब देख नगी कराने के बाद कुछ खान पान का भी कई दिनों तक ध्यान दखना होता होगा पॉंसी सरजरी कराना चाहेंगे और किस तरह की सरजरी के बारे में पूफ रहे है उस तर आपको जवाब दें जैसे मुझे नाप की सरजरी करानी मतलब क्या प्राइनो प्लास्टी का खान पान से कोई कनेक्शन ही नहीं है आपका मुझ तो फ्री है ना आप बिल्कुल सब खाएंगे कोई प्रॉब्लम नहीं तो रोजी जी आपको आपकी परेश्वानी का हल मिल गया है और जो सर्जरी आप कराने जा रहे हैं बस उसके लिए आप एक अच्छा डॉक्टर कंसर्ट कीज़ए एक और कॉलर हमारे साथ इस वक्त फोन लाइन पर जो गए है संजय जी बहुत सुआगे ते सवाल कीजी पर नहां और कि नेली ऑंड लिए नांच की ज़ो है एक हंछी मतलब थोड़ी बड़ी है और की तरफे नोस्रेंज करें iller है या शेक कीज़ रहे सर्जरी चॉच्टा republican कोई बेमारी तो नहीं है मैं लाइन नाही है। पार, सकाथ सबस्टापने कर्या है? अधर की तरफ उन्द टुक है यह गवाज भाज ए ओघंक अधर तर ढजी है, त несता क्या सम्टों के तिस सम्टों क उन्सकु अम्या है ब्रीधिंग में तो कोई प्रॉब्लम है नहीं वैसे तो नॉमली लोग इसको ठीक कराने इसलिए जाते हैं कि वो शेप उसका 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 सुन्दर गिना जाता है तो अगर आपका मोटिवेशन उस डिरेक्शन में है तो फिर वैसा करवा लीजिए उससे कोई साइड एफेक् का तो खर्च आता ही है और सुजरी इसल्व नॉट भी मोटिन 45 मिनट्स तो बहुत शुक्रिया संगे जी कॉल करने के लिए बहुत दॉक्टर से कंसल्ट की चुए और जाहिर सी बात है आपको आपके सवाल का जवाब मिल ही गया है जाहिर आनी साथ क्योंकि अमोमन हमने दे अकल दाड़ा आती है तो दर्द उतना सुरू होता है तो उसको भी नॉर्मल कि अरे वो एक दो तीन चार साल में आ जाएगी तो मेनवाल वो डॉक्टर को कंसल करना भी जरूरी नहीं समझते हैं तो इस नेगलिजएंसी को आपकिस तरह से मैं तो चाहूंगी कि पेरेंस तो इस नेगल रहेगा कि द्यामतों का ख्याल रखो तो फिर उससाब से उनका डर जो होता है देंटिस के नाम से वो भी कम हो जाएगा कि ये पेडियाटिक देश्ट्री वाले ने ये लोग के पास खिलोने उनका जो जो बनाते है कि बच्चे डरे ना उसके बाद अब बने तो फिर आपके तो सारे काम नहीं होंगे आप आएंगे ही नहीं तो ये जो थोड़ी सी गलत धार्माई है और दूसरा आपने जैसे मैंचिन किया विज्डम तूथ इसको विज्डम तूथ इसले भी बोलते हैं कि ये यूजली 18 साल की उमर से 25 साल की उमर तर इरप्त होता ह और क्यूंकि हमारा जबड़ा ओवर सेंचरीज थोड़ा साइस उसका चोटा हो गया है तो ये कई लोगों के लिए उस आखरी मोलर के लिए जगा नहीं बचती है इंद जोड़ी तो कई बार लेता हुआ आता है या बहार पूरा निकल नहीं पाता है ऐसे केस में अगर आप जब बाद दिया पांकिलर था के बचाद दबा दिया फिर आप देखोगे आप अगर बहार आप नहीं आ रहा है ओपर तीन मेह के बात भी थेन मेह नहीं आने वाला हुआ तो देन इस बड़ें के लिए जाए प्र एक्सरे में जाए पूर अगर वो इंपक्टेड है यानि क जब देखोगे था हो गया था कि वह बहार में आ या तो लेटा हुआ है या हड़ी में टॉट हो गया है तो ऐसे केसे उस दांत को निकाल देना बहुत जरूरी है क्यूंकि उस दांत ने आपके आगे वाले दांत को डिस्ट्रॉई करना शुरू कर दिया हुआ वह आगे वा कॉर्णर हमारे साथ इस वक्त जोड़ गए है राम राम सिंग राम सिंग भी बहुत प्वागत है सवाल कीजिए अपना मैड़ा मुझे पूछना था कि मेरी छोटी बहन है करीब वह 5 साल की है और बाई बर्स है उसके बीच में जैसा फोटो अपने टेलिविजन पर दिखा र हैं लोग हसते हैं मेरे उपर लोग मजा कोड़ाते हैं स्कुर में पापा कुछ करो मेरा बहिया तो हम गये तो डॉक्तर बड़ा हो जाने दीजी अभी से मत करिया नहीं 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 आप गलत सोच रहे हो मैं आपको बता दू यह जो कटे हो और आपने यह बात सही करी कि बच्चा पेदा होता है और अगर पैरेंट हमारे पास तूरंद लेके आएं तो हम तो छे मैने में उनका होट का सिलना मतलब यो कट होते हैं उनको हम सूचर कर देते हैं यानि कि छे मैने का बच्चा जब ऑपरेशन कर सकता तो आपकी बच्ची तो फाइव यह जी है आप बिल्कुल उसके ओपरेशन के लिए वेट ना करें आप जाके बिल्कुल अच्छे से क्लेप सरजन से मिलके उसको ऑपरेश करवा लें और बच्चे का बहला बहुत साइकोलोजिकली होगा I think you should not wait बहुत शुक्रियर राम सिंग्ची हमें कॉल करने के लिए दॉक्र अनीश कि हम कारिकरम कि अब बिल्कुल आखी पड़ाव पर हैं वक्ते का भी आभाव है क्या सलह आप हमारे दर्शकों को चलते-चलते देना चाहेंगी मैं यह कहूंगी कि I hope हमारी इस बातशीत से और इस चैनल की पहल से कि सबको आपको डीटेल में सारे health workers को भुला भुला के उनके बारे में बोला जा रहा है तो इससे awareness फैल रही है और आप लोगों को भी कुछ ग्यान मिल रहा है I just hope कि आप समझ जाएं कि किस डॉक्टर को किस चीज का treatment करना चाहिए क्योंकि बैठ है तो सारे ही है सब करने के लिए आज की competition में लेकिन आप बिल्कुल डॉक्टर की काबिलियत देखते हुए जाएं उसके पास और दातों और होटों और फेस का भी बिल्कुल आप ख्याल रखें शुरू से जैसे अपने का बच्चे से बच्पन से ही अगर हम लोग में कुछ डिफेक्ट रहे चाहे दान्त मिसिंग रहे जाहे दान्त तेड़े हो बार की तरह आप बिल्कुल अर्ली ही उसका ट्रीक्मेंट करें क्योंकि साइकलोजिकल इंपक्ट जो बच्पन में होता है वो जिंदिकी भर रह जाता है एक इंफिरियोर्टी कॉम्पलेक्स वो नहीं होने देना चाहिए तो वो बहुत जो जानकारी है बहुत महत्पुल जानकारी है आप में हमारे दर्शकोप होती है और इसे के साथ परास के हत में मेरे साथ इतना है बीचुछ से आजब नमस्कार